दोस्तों Pradeep Giri academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मुझे पता है कि कल आपका पेपर है, कल दो दो यूनिवर्सिटी का मैथ्स का पेपर है, और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यार नहीं मेरा सिलेबस जो है सर मैंने 80% कर लिया पर मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो 50% सिलेबस किए होंगे, कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो 20% किए होंगे, पर कॉन्फिडेंस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, सर मैंने तो 80% कर लिया पर मुझे डर लग रहा है, तो आप जितना भी आपका सिलेबस हुआ है आप कमेंट में करो, कमेंट में आप लिखो, जिससे मैं आगे का स्टेप लेने के लिए मुझे बहुत ज्यादा हेल्प होगा कि मुझे आगे क्या करना चाहिए, मुझे लाइव आना चाहिए, मुझे मेरे बच्चों को एक कॉन्फिडेंस देने के लिए लाइव आना चाहिए क्या, तो आप नीचे कमेंट करना, then उसके अकॉर्डिंग मैं डिसाइड करूंगा और रात के अराउंड 9:30 के आसपास मैं लाइव आऊंगा। और आपको मैं पूरा का पूरा, अगर आप जल्दी कमेंट करोगे तो मैं जल्दी भी आ जाऊंगा, क्योंकि 7 बजे मेरा एक लाइव है, पर उसके बाद जल्दी मैं फ्री होके आपके लिए लाइव आ सकता हूं, आप उसके अकॉर्डिंग कॉमेंट करो। दोस्तों मैंने ऑलरेडी partial Differentiation पे मैंने आपको वन शॉट वीडियो पहले ही बना दिया है, अगर आप उस वीडियो को देख लोगे ना तो आपको partial Differentiation का मैक्सिमम पार्ट कवर हो जाएगा। वैसे तो हमने पूरे लेक्चर्स तो सबके ऊपर बना दिए हैं, पर अगर लास्ट टाइम में फटाफट अगर आपको पढ़ना है तो उसके ऊपर मैं बता रहा हूँ। partial Differentiation आप देख लो, आप वहां से आराम से प्लीज कोई भी टॉपिक स्किप मत करके जाना। partial Differentiation का वो वीडियो देख लो वन शॉट का, आपका बहुत अच्छे से। आप सर्च कैसे करोगे, partial differentiation one shot Giri tutorial, Giri tutorial मत सर्च करना, आप Pradeep Giri academy सर्च करना तो आपको डायरेक्ट मिल जाएगा। Then दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है, अब मैं next topic application of partial differentiation, इसका मैंने वन शॉट नहीं बनाया था, पर बोर्ड एग्जाम में बिजी होने के बावजूद गिरी ट्यूटोरियल इसीलिए मेरे मुंह से निकला क्योंकि गिरी ट्यूटोरियल के चैनल पे बहुत ज्यादा मैं लाइव आ रहा हूं, तो फिर भी मैंने आपके लिए भी टाइम निकाला कि मेरे स्टूडेंट के लिए भी मेरे को इसके लिए भी वन शॉट बना के देना है, और आज मैं इसका वन शॉट बना दूंगा। बस इस वन शॉट को आप देख लो, देखो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, और जरूर आप नीचे फिर कमेंट करना कि आपको कैसा लगा ये वन शॉट। और दोस्तों इसके बाद हमने मैट्राइसेस से ऑलरेडी एक वन शॉट बना दिया, एक बाकी है। आप जैसा रिस्पॉन्स दिखाओगे उसके अकॉर्डिंग, अगर आप रिस्पॉन्स दिखाओगे तो बहुत सारी चीजें मैं लाइव में आके आपको सॉल्व भी करवा के दे सकता हूं। अब देखो यहाँ पे इस टॉपिक में मैं क्या-क्या चीजें कवर कराने वाला हूं। जैकोबियन मैं पूरा का पूरा कंप्लीट करा के दूंगा अभी। Then इसके बाद मैं आपको यहाँ पे Maxima Minima का भी यहाँ पे पूरा बताऊंगा। Then यहाँ पे मैं एरर एंड APPROXIMATION भी बताऊंगा। एंड दोस्तों लैग्रेंजियन मेथड, मतलब पूरा का पूरा टॉपिक आपका अभी कवर होने वाला है, अच्छे से ध्यान देना। देखो दोस्तों सबसे पहले JACOBIANS, JACOBIANS अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, अगर इसके पहले आपने partial Differentiation नहीं किया है तो प्लीज कर लेना, क्योंकि इसके आगे वाला ही पार्टी है, नहीं तो आपको पार्शियल डेरिवेटिव ही नहीं सॉल्व करने आएगा। आप मेरा वन शॉट देख लोगे तो भी काम हो जाएगा। और वन अगर आप चाहते हो कल अच्छा पेपर जाए तो partial Differentiation के जो मेरे 11 वीडियोस है उसका फर्स्ट वीडियो देख लो, मैंने पूरा बेसिक से लिया है। अगर आपने ट्वेल्थ भी अच्छे से नहीं किया है तो भी आप अच्छे से कर सकते हो। अब देखो मेरा पूरा आवाज बैठ गया क्योंकि लगातार बोर्ड एग्जाम्स के लिए मेरे लाइव सेशन चल रहे हैं, फिर भी मैंने बहुत सोचा कि मेरे बच्चों के लिए कुछ ना कुछ तो मैं यहाँ पे दे दूं कि उनको कम टाइम में कैसे चीजें कवर करना है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जैकोबियन ऑफ यूवी है with respect to X Y. इसका मतलब समझ जाओ, कहीं पे भी अगर UV with respect to X Y है तो इसका मतलब क्या है दोस्तों पता है? डेल यू, पहला ये यू है, एक बार इसके साथ ले लो डेल एक्स, फिर से ये u with respect to del y ले लो, समझा। फिर अभी देखो v ले रहा हूं, del v with respect to x है, फिर del v with respect to y है, हो गया। वैसे अगर समझो ये तीन पार्ट्स में, तो अब तीन पार्ट्स में लिखो। देखो यहां पे देखो कैसे ले रहा हूं, del u with respect to x, del u को फिर से विथ रिस्पेक्ट टू वाई, फिर से डेल यू को ही with respect to z. Then यहां पे क्या आएगा, del v with respect to x, del v with respect to y, del v with respect to z. फिर यहां पे क्या आएगा दोस्तों, del w with respect to x, del w with respect to y, del w with respect to z. अब सर ये तो आपने पार्शियल में सिखाया ही था। अगर ये, अगर देखो आपके एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आता है, देखो क्वेश्चन भी बता रहा हूं, v equal to x square plus y square और यहां पे u equal to two x y, ऐसा क्वेश्चन आ रहा है। तो आपको अगर उन्होंने बोला है फाइंड, फाइंड डेल यू, समझो उन्होंने हाँ del u v upon del x y बोला है, तो समझ जाना तुरंत कि जैकोबियन का क्वेश्चन है। आप डायरेक्ट पता है सबसे पहले ये अंदर के जो पैरामीटर्स है ना इसे फाइंड आउट कर लो। अब देखो del u by del x आपको मैंने सिखाया है कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये अभी भी सिखा रहा हूं। यहाँ पे जो टर्म है इसके अंदर x, x वाला है बस उसे ही सॉल्व करना है, बाकी सब कांस्टेंट है। x वाले का डेरिवेटिव क्या आएगा वन, तो टू वाई साथ में है तो साथ में लिखना है, अगर वही प्लस होता तो y जीरो हो जाता। अभी समझो यहाँ पे मैं निकाल रहा हूँ del v by del x, चलो मैं इसे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स निकाल रहा हूँ क्योंकि del v by del x भी लगने वाला है। तो बस मैं यहाँ पे एक्स सॉल्व करूंगा, एक्स का क्या आएगा टू एक्स, वाई जीरो हो जाएगा। देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, del u by del x, जिसको पार्शियल नहीं आ रहा उसके लिए थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन दे दे रहा हूं, पर आप प्लीज रिवाइज कर लेना। देखो del u by del x का आंसर मैंने निकाल दिया, वाई, वाई जो है वो मेरा कांस्टेंट हो जाएगा, टू भी कांस्टेंट है, एक्स का डेरिवेटिव वन, तो वन तो हम लिखेंगे नहीं। Del u, del v by del x, तो यहाँ पे बस एक्स को सॉल्व करो, वाई कांस्टेंट हो जाएगा। तो इस तरह से आप बचे हुए दोनों भी निकाल सकते हो और बस निकाल के वैल्यू पुटअप कर दो, सॉल्व कर दो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन है, इस तरह से वो यू दिया है, इस तरह से आप वी दिया है और आपको फाइंड आउट करना है। इसका सॉल्यूशन देखना होगा तो आप मेरा जैकोबियन के चार, मैंने टोटल जैकोबियन के आई थिंक छह लेक्चर्स बनाए हैं, छह लेक्चर्स को अच्छे से देख लो, सही है तो टू के स्पीड पे देख लो, पर ये पहले ये पहले ये वन शॉट वीडियो कंप्लीट करने के बाद देखो, और अगर आपने वीडियोस कंप्लीट कर लिया है तो आप रिवीजन इससे कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट है प्रॉपर्टीज के ऊपर क्वेश्चन। पहला ये प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है। समझो आपको जे का वैल्यू दिया है, आपको हो सकता है जे डैश निकालने के लिए बोले या तो कभी वेरीफाई करने के लिए दे, ये दोनों को बोले कि इसका आंसर वन प्रूफ करके दिखाओ, क्वेश्चन कैसा आएगा बताऊंगा। नेक्स्ट है चैन रूल। चैन रूल क्या बोलता है दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल कोई एक फंक्शन है यूवी वो हमें एक्स वाई के टर्म में, सॉरी आर और एस के टर्म में दिया है। किसके टर्म में दिया? आर और एस के टर्म में। और आर एस और आर और एस हमें एक्स वाई के टर्म में दिया है। इसका मैं क्वेश्चन भी बताऊंगा कैसे आपको समझेगा कि चैन रूल का क्वेश्चन है कि नहीं है, सब चीजें बताऊंगा, बस यहाँ पे ध्यान से सुनो। अब देखो इस तरह से अगर क्वेश्चन आया तो पहले उड़ी डायरेक्ट यहां से उड़ी मारना है लास्ट वाले पे, मतलब यहाँ पे आपको क्या लिखना है, del U V upon del X Y. अब यहां पे आपने ऐसा लिखा, अब इसका अब क्या करना है आपको, यहां से यहां जाना है। कैसे लिखोगे, डेल you we यहां जाना है मतलब क्या आएगा, डेल आर एस, और यहां से यहां जाना है मतलब फिर से क्या लिखोगे, डेल आर एस अपॉन क्या लिखोगे, डेल एक्स वाई। देखो इस तरह से आपका पार्ट हो गया। Then उसके बाद आप, आपको ये सॉल्व करना तो मैंने सिखाया ही है, अभी थोड़ी देर पहले ही बताया, ये भी सॉल्व करना सिखाया है, डायरेक्टली आप सॉल्व कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन है, अब इस क्वेश्चन को कैसे पहचानोगे कि ये उसी टाइप का क्वेश्चन है। देखो u कौन से टर्म में दिया, एक्स वाई के टर्म में, v कौन से टर्म में दिया, एक्स वाई के टर्म में, तो u v कौन से टर्म में दोस्तों, एक्स वाई के टर्म में। Then x कौन से टर्म में, आर थीटा के टर्म में, y कौन से टर्म में, आर थीटा के टर्म में, तो यहाँ पे क्या है, आर थीटा। अब आपको सम कैसे पता चलेगा कि ये यही सम है? देखो यहाँ पे you we are theta, मतलब ये पहले से डायरेक्ट लास्ट पे कूदे हुए हैं, तो समझ में आ जाना चाहिए कि चैन रूल है। आप फिर इसे कैसे करोगे, डेल you we, क्या बात है सर, बहुत आप इजी कर दिया, यही तो डाउट था, समझ में नहीं आ रहा था। तो आप देखो del U by del U V upon क्या आएगा, डेल एक्स वाई, और यहाँ पे क्या आएगा, डेल एक्स वाई अपॉन क्या आएगा, डेल आर थीटा। हो गया। अब बस इसे सॉल्व करना तो मैंने आपको सिखाया है, अगर नहीं आता होगा तो मेरे वीडियोस को, जो मेरा ब्रीफ वीडियो है उससे आप देख के Jacobian playlist Pradeep Giri academy search करो, आपको मिल जाएगा। ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिया है, ये दिया और आपको वेरीफाई करना है, मतलब आप पहले जे का वैल्यू निकालो। जे का वैल्यू कैसे निकालोगे दोस्तों, डेल यहाँ क्या है दोस्तों, एक्स है, तो ऊपर एक्स आएगा वाई, और नीचे क्या आएगा दोस्तों, यू भी। ये अभी सॉल्व करने के बाद आप फिर इसे सॉल्व करो, ये इस, ये जो है जस्ट इसका उल्टा होगा, यहाँ पे ऊपर क्या हो जाएगा यू भी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों एक्स वाई। मतलब यहाँ पे आपको क्वेश्चंस को फिर ये, ये जो क्वेश्चंस दिया ना, ये इस क्वेश्चन को आपको किसके टर्म में निकालना पड़ेगा दोस्तों, यू और वी के टर्म में इसे निकालना पड़ेगा। तो यू और वी के टर्म में इसे कन्वर्ट कर दो और फिर उसके हिसाब से आप सॉल्व करो। Then दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट है फंक्शनल डिपेंडेंस। इतना इजी है, बस डायरेक्ट आपका जैकोबियन का आंसर अगर जीरो आया तो फंक्शनल डिपेंडेंस है। ये तो आपको सॉल्व करना मैंने सिखाया, अगर जीरो आया तो फंक्शनल डिपेंडेंस है। अगर यहाँ पे यू वी डब्ल्यू है तो भी जीरो। अगर आपको पूछा है फंक्शनल डिपेंडेंस है क्या, ये रिलेशन भी फाइंड आउट करने यहाँ पे बोल सकते हैं, तो मैंने वो क्वेश्चंस में भी कराया है, चाहिए तो उसे एक दो मिनट आगे बढ़ा के देख सकते हो। पर यहाँ पे देखो क्वेश्चंस कैसा आएगा। देखो यहाँ पे बोला है कि whether the function are functionally dependent, तो बस आपको क्या करना है, यहाँ पे यू भी दिया है, आपको बस चेक करना है। देखो यहाँ पे यू भी दिया है दोस्तों और यहाँ पे एक्स वाई है, मतलब आपको with respect to X Y इसको क्या करना है, सॉल्व करना है। अगर इसको सॉल्व करने का आंसर अगर जिसका जीरो आया तो अब यहाँ पे tan इनवर्स का आपको डेरिवेटिव पता होना चाहिए, one upon one plus x square. तो वैसे tan tan इनवर्स वाई का क्या होगा, one upon one plus y square, पर वहां पे डेरिवेटिव के अकॉर्डिंग देखना कि कांस्टेंट क्या है। देन इसके बाद नेक्स्ट है Jacobian of implicit function. Implicit function मतलब दोस्तों यू भी दिया है और यहाँ पे एक्स वाई दिया है और कनेक्टेड यहाँ पे कुछ फंक्शंस टाइप में एफ वन एफ टू दिया है। उस टाइप में आपको क्या लेना है, देखो यहाँ पे इक्वल टू जीरो, यहाँ पे इक्वल टू जीरो लिया है। अगर समझो वो दो फंक्शंस के हैं तो यहाँ पे देखो, देखो यहाँ पे यू भी लिखा है, यू भी दिया है विथ रिस्पेक्ट टू क्या है एक्स वाई, तो यहाँ पे एक्स वाई लिखा हूं, पर दो फंक्शन है तो देखो फंक्शन वन टू लिखा है विथ रिस्पेक्ट टू नीचे वाला लिखने का, देन फंक्शन वन टू लिखा है विथ रिस्पेक्ट टू ऊपर वाला लिखने का। देखो कैसे इसके सम्स को कैसे सॉल्व कर, और यहाँ पे ये चीज याद रखना, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे कितने पार्ट है भाई, दो का ही है, दिखाई दे रहा है कि नहीं, दो का ही है, दो ही है यहाँ पे, तो यहाँ पे स्क्वायर आएगा। अगर वही यहाँ पे तीन होते तो यहाँ पे क्यूब आता। इस टाइप का मैंने दोनों सम कराया है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चंस भी है, देखो ये यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे ये भी दिया है, और हमें फाइनली ये प्रूफ करना है। अब देखो यहाँ पे मैंने इसको फंक्शन वन ले लिया, इसे मैंने दोस्तों क्या ले लिया, फंक्शन टू ले लिया। अब देखो मैंने यहाँ पे पूरा का पूरा फॉर्मूला भी बना दिया, UV X Y, UV X Y यहाँ पे बना दिया ना, देखो यूवी एक्स वाई। देन यहाँ पे ये मेरा दो फंक्शन है, अलग अलग दो फंक्शन है, तो मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, function one function two with respect to पहले नीचे वाला लिखूंगा, और यहाँ function one function two with respect to UV. अब पहले ये वाला पार्ट आपको सॉल्व करना मैंने सिखाया, कैसे सॉल्व करोगे, देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे एफ वन है तो एफ वन लिखो, विथ रिस्पेक्ट टू नीचे क्या है एक्स है, यहाँ पे del F two sorry F one ही आएगा, एफ वन ही लो, विथ रिस्पेक्ट टू क्या लोगे वाई। सेम अब एफ टू के लिए del F two with respect to X, del F two with respect to Y. अब आपको del F one with respect to X निकालने आता है। देखो ये पूरा का पूरा आपका एफ वन है, पूरा का पूरा एफ वन है, with respect to X solve कर दो। With respect to X solve करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, टू एक्स आएगा, ये जीरो हो जाएगा, और ये वाला तो पार्ट सॉल्व नहीं करना, तो बस यहाँ पे, तो फाइनली यहाँ पे आंसर क्या आएगा दोस्तों, टू एक्स आएगा। तो ये आपका पूरा का पूरा ये वाला पार्ट आपका सॉल्व हो गया। तो दोस्तों ये वाला पार्ट आपको समझ में आ गया। तो इतना पार्ट आपको बस जैकोबियन में अच्छे से करके जाना चाहिए। अब मैक्सिमा और मिनिमा अगर आप पढ़ने जा रहे हो तो ये मेरा स्टेप आप बस दिमाग में बिठा लो, और इसके बाद मेरा एक वीडियो बस Maxima Minima का पहला वाला वीडियो देख लेना, आपका सब डाउट क्लियर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन अगर आप करके जाते हो तो पांच मार्क्स का एक क्वेश्चन इसमें से कंफर्म आने वाला है, इसलिए ये वाला टॉपिक करके जाना। देखो सबसे पहले आपने अगर मेरा पार्शियल सीख लिया ना तो आपको इसी स्टेप का मार्क्स है। पहले आप क्या करो पता है, उसका एफ एक्स निकाल लो, मतलब एफ एक्स मतलब क्या है, del U by del X, del U by del Y निकाल लो। अब यहाँ पे del square U upon del X square है, और देन यहाँ पे इसका एफ एक्स वाई निकाल लो, एफ वाई वाई निकाल लो। आपने अगर पार्शियल, PARTIAL DIFFERENTIATION पढ़ा होगा तो आपको सब पता है। ये निकालने के बाद अगर आपको नहीं पता है तो मेरा पहला वाला वीडियो जाके देख लो MAXIMA MINIMA का। ये MAXIMA MINIMA बहुत ईजी है। देन दोस्तों इसके बाद आपको स्टेशनरी पॉइंट कैसे मिलेगा, ये इक्वल टू जीरो पुट करना है, ये इक्वल टू जीरो पुट करना है। तो यहाँ पे किसी एक इक्वेशन से आपको पॉइंट मिलेगा और दूसरे में पुट करो तो टोटल अपने को पूरा पॉइंट मिल सकता है। मोस्टली कभी-कभी वो हो सकता है कि चार पॉइंट मिलते हैं, प्लस माइनस में आया तो चार पॉइंट मिलते हैं, कभी-कभी दो ही पॉइंट मिलते हैं। देन दोस्तों इसके बाद ये जो पॉइंट्स मिला है ये आपको क्या करना है, तीनों में पुट करना है। एक बार इसमें पुट करके आर का वैल्यू निकालो, फिर इसमें पुट करो एस का वैल्यू निकालो, फिर इसमें पुट करो टी का वैल्यू निकालो। और आर का वैल्यू के लिए किसमें पॉइंट पुट करना पड़ेगा, आर के वैल्यू के लिए दोस्तों पॉइंट इसमें पुट करना पड़ेगा एक्स एक्स में। एस निकालने के लिए ये जो पॉइंट मिला है वो किसमें पुट करना पड़ेगा, एक्स वाई में। देन टी निकालने के लिए ये वाला पॉइंट किसमें पुट करना पड़ेगा, वाई वाई में। आगे मैं बता देता हूं, सम एक सम मैंने लिया उसमें मैं बताऊंगा क्या करना है। देन ये तीन कंडीशन है। सबसे पहले आप R T minus S square पहले सबसे पहले चेक कर लो हर एक पॉइंट का। आर टी माइनस, जैसे आपने आर एस टी निकाला ना सभी पॉइंट को पुट करके, फिर R T minus S square check करो कि वो ग्रेटर देन जीरो होना ही चाहिए। अगर वो ग्रेटर देन जीरो है देन आर चेक करो, आर अगर ग्रेटर देन जीरो है, ग्रेटर है तो मिनिमा याद रखना, और लेस देन है तो मैक्सिमा। और पता चला यही अगर लेस देन आ रहा है तो नाइदर मिनिमा नॉर मैक्सिमा। तो भाई ये अच्छे से करना है, स्टेशनरी पॉइंट फाइंड आउट करने के लिए आ सकता है। अब देखो यहाँ पे मैंने एक सम लिया है, जस्ट यहाँ पे मैं उसको एक आपको वन शॉट वीडियो है इसलिए पूरा का पूरा सॉल्व नहीं करूंगा, बस आपको यहाँ पे स्टेप्स सब बताऊंगा। देखो यहाँ पे पहले मैंने इसे F, F of X Y ले लिया, देन मैंने फर्स्ट डेरिवेटिव निकाला, यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू वाई निकाला, एक्स एक्स निकाला, एक्स वाई निकाला, वाई वाई निकाला। कैसे निकालते हैं इसलिए मेरा पार्शियल का पार्ट देखना बहुत जरूरी है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको पार्शियल आता है। देन यहाँ पे एफ ऑफ एक्स लिया, एफ ऑफ वाई लिया, F of Y equal to zero put किया तो यहाँ पे मुझे दो वैल्यूज मिले, एक एक्स का वैल्यू मिला, एक वाई का वैल्यू मिला। ये दोनों वैल्यूज को आपको उठा के ये विथ रिस्पेक्ट टू एक्स जब पुट करोगे उसमें पुट कर दो, उसमें पुट करोगे तो यहाँ पे आपको दोस्तों, यहाँ पे पहले आप क्या करो पता है, वाई का वैल्यू पुट करो। वाई का वैल्यू पुट करोगे तो यहाँ पे आपको दो वैल्यूज मिलेंगे, मतलब यहाँ पे एक्स मिलेगा और ये वाई मिला के यहाँ पे दो वैल्यूज मिल गए। देन ये वाला एक्स का वैल्यू इस, इसके इक्वेशन में पुट करोगे तो यहाँ पे एक्स के आपको दो, यहाँ पे फिर से यहाँ पे आपको दो स्टेशनरी पॉइंट मिलेंगे। तो टोटल इस सम के लिए आपको चार स्टेशनरी पॉइंट्स हैं। फिर यहाँ पे आप आर का वैल्यू निकालो, आर का वैल्यू कैसे निकालते हैं, एफ डबल ये वाले, ये वाला पॉइंट इसके अंदर पुट कर दो, आर का वैल्यू आ जाएगा। फिर यहाँ पे एस का वैल्यू निकालो, ये वाला पॉइंट इसके अंदर पुट कर दो। देन टी का वैल्यू निकालना है, ये वाला पॉइंट इसके अंदर पुट कर दो। जो भी है, जैसे अगर समझो यहाँ पे सिक्स एस है तो यहाँ पे समझो टू कॉमा वन है तो यहाँ पे टू पुट करोगे एक्स के जगह पे तो ट्वेल्व आएगा। तो इस तरह से फिर यहाँ पे आपको उसके बाद क्या देखना है, R T minus S square check करना है कि इसका आंसर जीरो से ग्रेटर आना ही चाहिए। अगर नहीं आ रहा है तो नाइदर मिनिमा नो नॉर मैक्सिमा, अगर आ रहा है तो आर का वैल्यू चेक करना है कि आर क्या है, ग्रेटर देन है कि लेस देन है। ओके, तो यहाँ पे ये वाला ही पार्ट आपका हो गया। एरर एंड APPROXIMATION में देखो अराउंड फिफ्टीन मिनट तक मैंने इतनी सारी चीजें आपको बता दी।
अब एरर एंड APPROXIMATION में दोस्तों क्या करना है, एरर एंड APPROXIMATION में ये चीजें आप बस याद रखो, कहीं पे भी परसेंटेज एरर है तो आपको इस तरह से रिप्रेजेंट करने आना चाहिए, 100 dx by x, dy by y and dz by z। मैंने इसके पहले वाले लेक्चर्स में, मतलब जहां पे मैंने ये लेक्चर्स लिया वहां पे तो मैंने बहुत कुछ बताया, पर ये वन शॉट वीडियो है इसलिए ज्यादा इसमें नहीं बता रहा हूँ। और ये वाला क्वेश्चन बहुत बार यूनिवर्सिटी में पूछा है। देखो क्या लिखा है, calculating the volume of a right circular cone, error of 2% and 1% are made measuring the height. Height के लिए कितना एरर है, 2% है, एंड रेडियस के लिए कितना है दोस्तों, 1% है। और हमें क्या करना है, परसेंट एरर कैलकुलेट करना है किसका, वॉल्यूम का। तो दोस्तों सबसे पहले, सबसे पहले गिवन डेटा क्या बोले वो मैं लिख लेता हूं। तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा भी है, आपको फिर भी मैं बता दूं। देखो यहाँ पे ये लोग हाइट का बोल रहे हैं, हाइट अपन कैसे लिखेंगे, डेल एच अपॉन यहाँ पे क्या आएगा एच, और परसेंट एरर हमेशा 100 आगे रहता है, तो हमें कितना बोला है 2%। और दोस्तों दूसरा हमें क्या बोला है उन्होंने, रेडियस बोला है, तो देखो रेडियस का भी आपको लिखने आ रहा है 1%। देन अब वॉल्यूम चेक करो कि फिगर क्या है, कोन है, तो वॉल्यूम ऑफ कोन आपको याद होना चाहिए फॉर्मूला, मैंने उस वीडियो में सब फॉर्मूले दिए हैं। तो वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला क्या है, one upon three pi R square H. अब बस क्या करना है दोस्तों, इसे लॉग लेके आपको सॉल्व करना है। दोनों साइड आप लॉग ले लो, दोनों साइड आप लॉग लेके इस क्वेश्चन को क्या करना है आपको सॉल्व करना है। पहले यहाँ पे लॉग रूल आप अप्लाई कर दो, जैसे अगर ये देखो लॉग भी हो गया, यहाँ पे लॉग रूल अप्लाई करोगे तो ये पाई बाय थ्री प्लस में चले जाएगा, ये क्या होगा लॉग आर स्क्वायर, देन ये क्या हो जाएगा लॉग एच, और ये आर स्क्वायर का ये 2 आगे आ जाएगा। देन आप फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो अब डायरेक्ट देखो ये विथ रिस्पेक्ट टू वी अगर आप सॉल्व करो तो आराम से इसका आंसर आपका आ जाएगा। अगर आगे का अगर आपको देखना होगा तो मेरे उस वीडियोस में देख लेना स्टार्टिंग कैसे। अब, अब आप इसके सम्स को बुक में देख लो, देखो आपको समझ में आ जाएगा। देन इसके बाद आगे जाके आपको 100 से मल्टीप्लाई करके ये वैल्यूज को क्या करना है दोस्तों, पुट करना है। तो उम्मीद कर रहा हूं कि पूरा का पूरा ये जो पार्ट है समझ में आया। हाँ, इसके अंदर मैंने जानबूझ के लैग्रेंजियस जो मेथड है वो नहीं लिया है, क्योंकि लैग्रेंजियस मेथड जो मैं देख रहा हूँ डिकोड में अलग मेथड से सॉल्व है। डिकोड में मैंने देखा अलग मेथड मतलब कि वही मेथड है, और मैंने जो बताया है वो भी सेम ही मेथड है। तो अगर मैं जानबूझ के नहीं लिया कि मैं यहाँ पे जो मेथड बताऊं, अगर आप डिकोड देखने जाओगे तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, और डिकोड में बहुत सिंपल मेथड दिया है, तो एक सम उसका करके ही जाना चाहिए। नहीं आ रहा होगा तो आप लैग्रेंजियन मेथड का MAXIMA MINIMA में मैंने वीडियो बनाया है, चौथा वीडियो है, जाके उससे देख लो। और आपका जो जो रिक्वायरमेंट है आप प्लीज नीचे कमेंट करना। तो ये लेसन का आपका कंप्लीट मैंने रिवीजन करा दिया। अब आपको सम्स, एक एक सम्स एटलीस्ट सब मेथड के आपको सॉल्व कर लेने चाहिए, कल फिर दिक्कत ही नहीं रहेगा। और मैट्राइसेस तो बहुत अच्छे से करके जाओ और पार्शियल भी करके जाना। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।